नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे importance of migratory birds in the era of climate change. देखिए, जो प्रेजेंट सीजन चला है ना दोस्तों, ये बर्ड्स का माइग्रेटिंग सीजन है। काफ़ी सारे आर्टिकल्स आते हैं न्यूज़पेपर में। एक न्यूज़ हमने दो दिन पहले कवर भी किया था, जिसमें हमने ये बोला था कि चिल्का लेक में, चिल्का लेक के बारे में आपको पता ही होगा, जो इंडिया का सबसे लार्जेस्ट वाटर बॉडी है, तो उधर इस साल जो Migratory Birds आए हैं ना, उसका पॉपुलेशन कम हो गया करके अगला पिछले सीजन से कंपेयर करोगे। एक सेंसस भी हुआ था कितने Migratory Birds आया है करके, करीब 10.74 लाख बर्ड्स पहुंच गए थे इस बार। तो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में इस सीजन में काफ़ी सारे एरियाज में, बेसिकली वेटलैंड्स में, लेक्स में और भी वाटर बॉडीज में Migratory Birds आते हैं, ब्रीडिंग करते हैं, फिर वापस चले जाते हैं सीजन खत्म होने से। तो आज इस वीडियो में हम Migratory Birds का इंपॉर्टेंस क्या है हमारे इकोसिस्टम को सपोर्ट करने में, इनके ऊपर क्या-क्या चैलेंजेस हैं, क्या-क्या थ्रेट्स हैं, और हम ये भी डिस्कस करेंगे साथ-साथ ये जो रूट फॉलो करते हैं ना दोस्तों, इन्हें फ्लाईवेज बोलते हैं, तो कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट फ्लाईवेज है, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर आज डिस्कशन होगा। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले वाई इन न्यूज़। देखिए, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में Migratory Birds की जो अराइवल है वो दिसंबर जनवरी तक खत्म हो जाता है, पर रिसेंटली कर्नाटका में मैसूर से एक न्यूज़ आया, उधर अभी भी Migratory Birds की अराइवल चल रहा है। इसका मतलब यह है इनका जो जनरल माइग्रेशन पीरियड है जो अब तक खत्म होना चाहिए था वो डिले हो चुका है, ठीक है, इसलिए न्यूज़ में आया था। अब देखिए, नॉर्मली Migratory Birds जो है स्टैग्नेंट एंड मार्शी लेक्स पसंद करते हैं, मतलब जिन लेक्स में पानी ज़्यादा है, वाटर लेवल ज़्यादा है, उधर ये कम जाते हैं। इसका मतलब ये दोस्तों, स्टैग्नेंट एंड मार्शी लेक्स मतलब जहां पानी कम है, जहां वेजिटेशन ज़्यादा है, उधर सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी ऑफ फूड है। अब समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ, मतलब जहां पानी कम है उधर ज़्यादा इंसेक्ट्स उनको मिलेगा, वो इंसेक्ट्स के जो अंडे हैं वो अंडे बाद में लार्वा बन जाते हैं, वो सब ये खाते हैं, ठीक है। देखिए, Migratory Birds are seasonal guest with positive impacts. Birds from 29 countries fly to India every year. आप देखिए, इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ 29 कंट्रीज से बर्ड्स माइग्रेट करते हैं। अब मैं आपको आगे बताऊंगा कौन सा फ्लाईवे ये चूज करते हैं करके, ठीक है। अब देखिए, incoming of large flocks during September October signifying the beginning of migration. तो कहने का मतलब यह है इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ सितंबर अक्टूबर टाइम पे माइग्रेशन शुरू हो जाता है और दिसंबर जनवरी तक माइग्रेशन खत्म हो जाता है, ठीक है। तो as many 1349 species of birds have been recorded as of 2019, of which 78 are endemic to the country and 212 species are globally threatened according to the government of India. मतलब देखिए 2019 तक का डाटा ये कहता है इंडिया में अब तक 1349 स्पीशीज ऑफ बर्ड्स रिकॉर्ड हुआ है अलग-अलग कंट्री से, जिसमें 78 जो है वो हमारे कंट्री से बिलोंग करते हैं, एंडेमिक है, एंड 212 स्पीशीज ग्लोबली थ्रेटेंड भी है। मतलब इस तरह की जो थ्रेटेंड स्पीशीज भी इंडिया में माइग्रेट करके आते हैं करके।
अब इनकी इंपॉर्टेंस क्या है? देखिए, they play several essential and indispensable roles in the ecosystem. हमारी इकोसिस्टम को सस्टेन करने में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारी एनवायरनमेंट एंड क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय करने वाला जितने इंसेक्ट्स हैं, जितने अदर ऑर्गेनिजम्स हैं, इन सबको ये खा लेते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है they act as natural pest control agents. देखिए, आपने सुना होगा लास्ट ईयर या last to last year locust attack की वजह से Gujarat, Rajasthan and even south Indian states में भी काफ़ी क्रॉप्स डिस्ट्रॉय हुए थे। अब लोकस्ट अटैक क्या है आपको मालूम ही होना चाहिए। वैसे वैसे दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है, ये लोकस्ट अटैक जो है this is covered under our disaster management act. मतलब this is also a natural disaster. Disaster management act के अंदर काफ़ी सारे डिसास्टर्स लिस्ट आउट किया है, जैसे कि अर्थक्वेक, फ्लड्स, अवलांच है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसमें लोकस्ट अटैक भी कवर्ड है। मतलब लोकस्ट अटैक की वजह से अगर किसी को ज़्यादा नुकसान हुआ तो डिसास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अंदर जो एक्स ग्रेशिया अलाउंस वगैरह मिल जाते हैं वो मिल जाएगा। मेरा कहने का मतलब बस यही है। अब migratory birds help in dispersal of seeds. Dispersal of seeds मतलब क्या होता है? मतलब सीड्स जो नेचुरली ट्रांसफर होता है ना दोस्तों, एक जगह से दूसरा जगह। नॉर्मली सीड्स कैसे डिस्पर्स होते हैं? विंड से, पानी से या कोई बर्ड से सीड का डिस्पर्सल होता है। अब ये Migratory Birds जो है they help in dispersal of seeds leading to maintenance of biodiversity along their routes. मतलब ये जहां जहां जाते हैं वो उधर सीड्स डिस्पर्स करते हैं, इसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी भी स्प्रेड हो जाता है, है कि नहीं। अब ducks can transport fish eggs in their guts to new water bodies. आप जितने डक्स है, देखिए Migratory Birds में डक्स भी कवर्ड है। अब जितने डक्स हैं ये फिश एग्स अपने गट्स में ट्रांसपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, ये जो फिश स्पीशीज है दूसरे वाटर बॉडीज में अवेलेबल हो जाएगा, है कि नहीं। मतलब ये जो फिश को खाते हैं इनके अंडे इनके पेट में चला जाता है, पेट से जब ये ड्रॉप करते हैं तो इसकी वजह से दूसरे वाटर बॉडी में वो फिश की अवेलेबिलिटी हो जाएगा, है कि नहीं। फिर the dropping of birds also known as guano are rich in nitrogen and act as organic fertilizers. ये बात आपको पता होगा, जितनी भी बर्ड्स हैं इनकी ड्रॉपिंग्स है, बेसिकली इनकी जो एक्सक्रीटा है, they act as organic fertilizers. आप लोगों के गांव में भी ये यूज होते होंगे। And egg shells can add calcium and other minerals. Obvious बात है दोस्तों, जो एग है इनकी शेल्स है, they are rich in calcium and other minerals etcetera. And देखिए migratory birds form both prey and predator also. देखिए एक तो ये इंसेक्ट्स एंड छोटे मोटे ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं, so they act as a predator and they form prey also. कई और भी एनिमल्स हैं जो Migratory Birds को खाते हैं। और prevalence of migratory birds help analyse the state of environment in an area. मतलब एक जगह का एनवायरमेंटल स्टेटस, इकोलॉजिकल स्टेटस क्या है ये मालूम चलने के लिए Migratory Birds का प्रिवेलेंस से पता चल जाएगा, चल जाएगा। मतलब they act as a natural indicator. एक इकोसिस्टम का हेल्थ कैसा मेंटेन्ड है, अगर ज़्यादा Migratory Birds उधर आ रहे हैं इसका मतलब यह है वो इकोसिस्टम हेल्थली मेंटेन्ड है।
Now which are the important sites of migratory birds in India? Only important मैं बोलूंगा। सबसे पहले Pulicat lake on the Tamil Nadu Andhra border. Pulicat lake का 97% आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है, ओनली 3% तमिलनाडु में। कहने का मतलब यह है it is located on the border of Tamil Nadu and Andhra Pradesh. और इधर फ्लेमिंगोज आते हैं। पुलिकाट लेक में हर साल ग्रेटर फ्लेमिंगो फेस्टिवल भी होता है, यह भी आप ध्यान दीजिएगा। और एक इन्फॉर्मेशन ये है, Pulicat lake is the second largest brackish water body in India. सबसे लार्जेस्ट तो चिल्का लेक है, राइट। सेकंड है पल्लिकरनई इन चेन्नई, इधर भी फ्लेमिंगोज आते हैं, डक्स आता है एंड वर्डेस आता है, राइट। फिर ducks and verdes can be seen in Chilka lagoon in Odisha. तो चिल्का लेक सबसे लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर बॉडी है इंडिया में, तो चिल्का लेक में भी डक्स आते हैं, वेर्डेस आते हैं और भी तरह तरह के Migratory Birds आते हैं वैसे। और कौन कौन से हैं? केवलादेव नेशनल पार्क जो भरतपुर में राजस्थान में, फिर खिजाड़िया बर्ड सेंचुरी जामनगर गुजरात में। इसके अलावा भी है दोस्तों कुमरकम बर्ड सेंचुरी केरला में है, little Rann of Kutch Gujarat, eagle nest wildlife sanctuary Arunachal Pradesh, Nal Sarovar bird sanctuary Gujarat, Ranganathittu bird sanctuary Karnataka and Salim Ali bird sanctuary Goa. अब देखिए नो कॉमन Migratory Birds कौन कौन सा इंडिया में जो आता है। Amur falcons pass through India in December. फिर साइबेरियन क्रेन्स, साइबेरिया मतलब जो रशिया का नॉर्थन पार्ट है उधर से भी आता है विंटर टाइम पे। फिर spotted flycatcher, rufous tail scrub robin, European roller etcetera etcetera, right. Now which are the major global flyways for migratory land and water birds. दुनिया में जितने माइग्रेशन रूट्स हैं इसे आठ भागों में डिवाइड किया हुआ है, जैसे Pacific Americas, Central Americas, Atlantic Americas, ये तीनों North American continent and South American continent cover करते हैं। फिर East Atlantic, Black Sea Mediterranean, East Asia, East Africa, ये पूरा northern Europe region, African continent region cover करते हैं। वैसे ये जो एरिया ना दोस्तों, इसे पेल आर्टिक भी बोलते हैं। This is one of the biogeographic region in the world. कौन कौन से बायोज्योग्राफिक रीजन है वर्ल्ड में, ये मैं आपको आगे इन डिटेल बताऊंगा, रुकिए। फिर आता है सेंट्रल एशियन फ्लाईवे, इसमें Central Asia, Indian subcontinent and Maldives वगैरह आते हैं। फिर ईस्ट एशिया, ऑस्ट्रेलेशिया, इधर पूरा East Asian region and Australian continent भी कवर होते हैं। Now these important flyways के बारे में थोड़ा इन डिटेल डिस्कस करते हैं। जैसे अमेरिका में ये जो तीन फ्लाईवे हैं, Pacific America, Central America and Atlantic America, ये हाई आर्टिक रीजन को टियरा डेल फ्यूगो तो कनेक्ट करते हैं। हाई आर्टिक रीजन मतलब ये जो रीजन आपको दिख रहा है ना दोस्तों, ये है हाई आर्टिक रीजन। और इधर southern most tip of the South American continent जो आपको दिख रहा है, ये है टियरा डेल फ्यूगो, ध्यान दीजिएगा। फिर आता है three pale Arctic African flyways. अब ये पेल आर्टिक मतलब क्या होता है? देखिए पूरी दुनिया को आठ बायोज्योग्राफिक डिविजन्स में डिवाइड किया हुआ है, जैसे Oceania, Nearctic, Neotropic, pale Arctic, Afrotropic, Indo Malay and Australasia. इसमें पेल आर्टिक रीजन आपको इधर दिख रहा है, इसमें Northern Asian part and northern European part पूरा कवर होता है। तो हमारा ये जो पेल आर्टिक अफ्रीकन फ्लाईवेज है, जिसमें तीन फ्लाईवे आता है, जैसे मैंने आपको इधर बताया था, East Atlantic, Black Sea Mediterranean and East Asia, East Africa, ये जो रीजन है, तो ये सबसे लार्जेस्ट बर्ड माइग्रेशन सिस्टम है। ध्यान दीजिएगा, दुनिया का लार्जेस्ट बर्ड माइग्रेशन सिस्टम है तीन पेल आर्टिक अफ्रीकन फ्लाईवेज। इसमें over two billion passerines and near passerines migrate करते हैं। पैसरीन्स मतलब एक टाइप का बर्ड है। तो ये कहाँ से माइग्रेट होते हैं? यूरोप में जो इनका ब्रीडिंग ग्राउंड्स है and central and western Asia में इनकी जो ब्रीडिंग ग्राउंड्स हैं, उधर से विंटर टाइम में ट्रॉपिकल अफ्रीका की ओर ये फ्लाई करते हैं, राइट। अब है हमारा सेंट्रल एशियन फ्लाईवे, हमारा इंडियन सब कॉन्टिनेंट सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में आता है and this is the shortest flyway in the world. ध्यान दीजिएगा, इस फ्लाईवे का दो तीन स्पेशलिटीज है। एक तो this is the shortest flyway in the world और सबसे कम बर्ड्स इस रूट को फॉलो करते हैं। इसका रीजन ये है दोस्तों कि इस रूट में दो फॉर्मिडेबल बैरियर्स है, एक है हमारा टिबेटन प्लेट्यू, दूसरा हिमालयास। इसकी वजह से सबसे कम बर्ड्स इस रूट से माइग्रेट करते हैं। वैसे this is the shortest flyway in the world also and this entirely lie within the northern hemisphere. मतलब देखिए, आप इधर देख ही सकते हो, ये सेंट्रल एशिया से या फिर साइबेरियन एरिया से स्टार्ट होके फिर ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट एंड मालदीव्स तक आते हैं, ठीक है, इधर ही खत्म हो जाते हैं, राइट। थोड़ा सा वेस्टर्न यूरोप रीजन भी इधर कवर हो जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। और क्या लिखा है, East Asia Australasia flyway extends from Arctic Russia and North America to New Zealand. ये 50 million migratory water birds use करते हैं। इसका भी मैप मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो दिख रहा है दोस्तों, ये है दोस्तों आर्टिक रशियन रीजन और इधर से न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया तक ये रूट है। Now what are the major challenges with migratory birds. देखिए, दुनिया में जितने नेचुरल सिस्टम है इनके ऊपर चैलेंजेस है, थ्रेट्स है। अब Migratory Birds के साथ भी कुछ अलग नहीं होगा। अब हम ये देखेंगे what are the major challenges with this migratory birds. सबसे पहली बात, इनका भी पोचिंग होता है दोस्तों, इनकी एग्स के लिए, मीट के लिए इन्हें पोच करते हैं एंड हंट डाउन भी करते हैं। दूसरा, जितने लोकल्स है, मतलब जहां ये Migratory Birds आते हैं उधर के लोकल्स को इनके एनवायरमेंटल बेनिफिट्स के बारे में पता नहीं रहता है। मेरा कहने का मतलब है हमारी इकोसिस्टम को सस्टेन कराने में ये कितनी मदद करते हैं ये इनको मालूम नहीं रहता है। इसलिए लोकल्स भी क्या करते हैं, कभी-कभी इनके हंटिंग करते हैं और कभी-कभी ऐसे एक्टिविटीज़ करते हैं जो इनके सर्वाइवल के अगेंस्ट है, जिसकी वजह से ये जो बर्ड्स है अगली बार उधर आएगा ही नहीं, डर के मारे, है कि नहीं। ये एक प्रॉब्लम है। दूसरा, loss of one mate can result in the death of other. आप देखिए दोस्तों, Migratory Birds में भी एक एक पेयर बन के आते हैं। अब एक मेट का डेथ होने से या किसी ने हंटिंग किया, किसी ने मार दिया, तो दूसरे जो बर्ड होगा उसका सर्वाइवल चांस कम हो जाता है, जिसकी वजह से ऑब्वियस सी बात है इनकी एंटायर फैमिली ऑफ बर्ड्स को ये अफेक्ट करेगा, क्योंकि अगला जनरेशन पैदा नहीं होगा, है कि नहीं। तो इस तरह का प्रॉब्लम्स भी है। फिर loss of water bodies and wild habitats, देखिए इसे हैबिटेट डिग्रेडेशन बोलते हैं। हैबिटेट कम होने से मतलब वेटलैंड्स को अगर आप डिस्ट्रॉय करोगे, वेटलैंड्स की जगह पे अगर मिट्टी डाल के आप कंस्ट्रक्शन करोगे तो भी उसी बात है, इनका हैबिटेट कम हो जाएगा, इनके रहने के लिए जगह नहीं होगा, तो loss of habitat is a major problem. And increasing illumination at night, देखिए आजकल ये कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ या फिर प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ की वजह से ज़्यादा आर्टिफिशियल लाइट्स होते हैं। अब ज़्यादा लाइट्स रहने से ये कंफ्यूज हो जाता है, इन्हें पता नहीं रहता है कहाँ जाना है, तो ये भी एक चैलेंज है इसके ऊपर। फिर ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, degradation of the environment and increase pollutant levels. देखिए हमारी वाटर बॉडीज भी पोल्यूशन से दूर नहीं है, ज़्यादा पोल्यूशन होने से इनका डेथ होने का चांस है। मतलब वाटर में अगर ज़्यादा पेस्टिसाइड्स है, केमिकल्स है, तो इनकी जो अगला ऑफ स्प्रिंग पैदा नहीं होगा, मर जाएगा सारे। फिर birds can suffer from the effects of continuously feeding on fish and insects that have elevated well levels of heavy metals and toxins. आप देखिए इंडस्ट्रियल एरिया में वगैरह ये पानी में जितने फिश वगैरह रहते हैं, अब ये फिश के शरीर के अंदर भी elevated levels of heavy metals and toxins रहते हैं। अब ये फिश भी क्या खाएगा, मतलब अगर पानी में केमिकल्स का कंटेंट ज़्यादा है तो फिश के शरीर में भी ये केमिकल्स होगा, टॉक्सिन्स होगा, तो ये फिश ये खाने से इनको भी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। And finally due to increasing encroachment and human interferences, increased fishing, the availability of food becomes a challenge. अब देखिए खाना नहीं रहेगा तो क्या होगा दोस्तों, बेसिकली Migratory Birds जो है एक एक वेटलैंड में इसलिए आते हैं, एक तो ब्रीडिंग के लिए, दूसरा खाने के लिए। अब ये खाने के लिए फिश की अवेलेबिलिटी अगर कम हो जाएगा तो भी उसी बात है, ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा, तो ये भी एक चैलेंज है। Now what are the possible interventions? Basically इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए, कंसर्व करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। सबसे पहले लॉन्ग टर्म मॉनिटरिंग प्रोग्राम्स लेके आ जाओ, मतलब इनके माइग्रेशन ट्रेंड्स के बारे में असेस करने के लिए, इनके ऊपर क्या-क्या डिसीजेस हो सकता है, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, ये सब के बारे में रिसर्च करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए लॉन्ग टर्म मॉनिटरिंग प्रोग्राम्स लेके आना चाहिए। फिर हमारे स्कूल चिल्ड्रन को, यूथ को, पब्लिक को Migratory Birds का इंपॉर्टेंस क्या है, हमारी इकोसिस्टम को सर्वाइव करने में ये कैसा मदद करते हैं, इसके बारे में एजुकेट करो। फिर देखिए इनके माइग्रेशन सीजन जब होता है तब वाटर बॉडीज में फिशिंग एक्टिविटी कम करो ताकि इन्हें खाने के लिए कुछ अच्छा मिल जाए। फिर adoption of sustainable organic agriculture practices, देखिए आप जितना पेस्टिसाइड्स, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज करोगे अपना वाटर बॉडीज ज़्यादा ही पोल्यूट होगा। तो ये केमिकल फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड वगैरह यूज करना बंद करो और आप ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस करो, ये बोल रहे हैं। ये सब नियरली पॉसिबल नहीं है वैसे, वो अलग बात है। अब people need to ensure sustainable use of landscape and ecosystem services, लोगों को landscape and ecosystem sustainably use करने के लिए कुछ करना चाहिए। सस्टेनेबल मतलब अगले जनरेशन के लिए जैसा है वैसे ही रखना है, कंसर्व करना है, इसको बोलते हैं सस्टेनेबल यूज। ऐसा नहीं अभी सब खत्म करो नेचुरल रिसोर्सेस। तो sustainable use of landscapes and ecosystem हमें इंश्योर करना चाहिए। कम से कम Migratory Birds का जो साइट है उस एरिया को आपको कंसर्व करके रखना चाहिए। उधर कोई किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ या फिर किसी भी तरह का पोल्यूशन होने का चांस हमें अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। फिर क्या है, हमारे जितना वेटलैंड्स है, ग्रासलैंड्स है, नेचुरल हैबिटेट है, फॉरेस्ट है, जहाँ Migratory Birds आता है, उन्हें कंसर्व करने के लिए कुछ करना चाहिए। सिंगल यूज प्लास्टिक्स को आप बैन करो एंड डंपिंग तो बिल्कुल मत करो सिंगल यूज प्लास्टिक्स। देखिए आजकल क्या होता है हमारे देश में वाटर बॉडीज़ में लोग प्लास्टिक फेंक देते हैं, वो भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक्स जो है वो सब हमें अवॉइड करना चाहिए। एंड गवर्नमेंट की तरफ से रूल्स, रेगुलेशन, एक्ट्स, ट्रीटीज़ वगैरह लेके आना चाहिए, चाहे वो डोमेस्टिक हो या फिर इंटरनेशनल हो। ऐसा ट्रीटी साइन करो जिससे ये बेचारे Migratory Birds बच जाए, या अगर कोई वायलेशन कर रहा है उसके ऊपर कड़क एक्शन ले लो। फिर मॉडर्न टेक्नोलॉजीज यूज़ करो लाइक ड्रोन्स एंड ऑल, किस लिए? पोचेस को ट्रैक करने के लिए। अगर कोई माइग्रेटरी बर्ड को पोचिंग कर रहा है, कोई हंट डाउन कर रहा है, तो इन्हें पकड़ने के लिए। फिर नाइट लाइट्स को मिनिमाइज करो, ठीक है। फिर एको क्लब्स को, citizens initiative for awareness, conservation and protection of migratory birds. देखिए जितने एको क्लब्स वगैरह बनते हैं ना, बेसिकली एनवायरमेंटलिस्ट वगैरह, जितने कंजर्वेशनिस्ट हैं, ये सब मिलके एक एक ग्रुप बना देते हैं। तो इस तरह का इनिशिएटिव को और प्रमोट करो गवर्नमेंट की तरफ से, इंसेंटिव्स होना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, इन्हें एंकरेज करने के लिए कुछ मेजर्स होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब करने से हम Migratory Birds का कंजर्वेशन इंश्योर कर सकते हैं। देखिए जितने पॉइंट्स मैंने बोला वो आप आपके आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस हिसाब से लिखो या आपको जिस हिसाब से समझ में आया उस हिसाब से आपको एक एक पॉइंट करके लिखना होगा। Now which are the important steps taken for protecting migratory birds. देखिए गवर्नमेंट की तरफ से Migratory Birds का प्रोटेक्शन, कंजर्वेशन इंश्योर करने के लिए काफ़ी सारे एक्शंस रहा है। फॉर एग्जाम्पल हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है, इसके अंदर जितने भी rare and endangered species of birds है ना, इंक्लूडिंग Migratory Birds, इन्हें शेड्यूल 1 में इंक्लूड किया हुआ है। अब शेड्यूल 1 मतलब हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन है, मतलब इनको हंटिंग करना, पोचिंग करना, ये सब स्ट्रिक्टली बैन किया हुआ है। अगर कोई इन प्रोविजंस को तोड़ रहा है, वायलेट कर रहा है, तो इनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स दिया जाएगा। और देखिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर जितने भी इंपॉर्टेंट हैबिटेट्स इन बर्ड्स का, मतलब ये Migratory Birds वगैरह जितने भी एरियाज में आते हैं ना, उन एरियाज को प्रोटेक्टेड एरियाज करके नोटिफाई किया हुआ है। अब देखिए किसी भी एरिया को प्रोटेक्टेड एरिया नोटिफाई करने से उधर किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, डेवलपमेंट एक्टिविटीज ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है। फिर देखिए financial and technical assistance provide करते हैं state government and union territory governments को, किस लिए? इन प्रोटेक्टेड एरियाज को मैनेज करने के लिए, राइट। ये सेंटर की तरफ से होगा। फिर एक wild life crime control bureau भी एस्टेब्लिश किया है, वो किस लिए? For control of illegal trade in wild life and its parts and product. अगर कोई बर्ड्स को हंटिंग करके इनके बॉडी पार्ट्स अगर बेच रहे हैं, मीट एंड एग के लिए कोई इसको यूज कर रहा है, इसका कोई इलीगल ट्रेडिंग हो रहा है, ये सब बंद करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए wild life crime control bureau है। इनके अंडर कई सारे प्रोविजंस हैं इन लोगों को पकड़ने के लिए, अरेस्ट करने के लिए और पनिशमेंट्स दिलाने के लिए।
Now about the world migratory bird day. देखिए world migratory bird day initiate किया था 2006 में। ये बेसिकली एक एनुअल अवेयरनेस रेसिंग कैंपेन है इन Migratory Birds का प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन के लिए, ठीक है। ये एस्टैब्लिश कौन किया था? Secretariat of the agreement on the conservation of African Eurasian migratory water birds, UNEP AEWA, UNEP मतलब यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। तो यूनाइटेड नेशन का एक इनिशिएटिव बोल सकते हो in collaboration with secretariat of the convention on the conservation of migratory species of wild animals, CMS, right. अब देखिए वर्ल्ड Migratory Bird डे साल में दो बार सेलिब्रेट करते हैं। कौन, कब कब? On the second Saturday in May and in October. तो मई एंड अक्टूबर में जो सेकंड सैटरडे होता है तब world migratory bird day celebrate होता है, वो भी साल में दो बार, ठीक है। तो 2021 में 8 मई को एंड 9 अक्टूबर को ये ऑब्जर्व किया था। तो दोस्तों finally some very interesting facts about migratory birds. कुछ Migratory Birds जो है 16,000 माइल्स तक फ्लाई करते हैं, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट से लेके एंडिंग पॉइंट तक 16,000 माइल्स ये कवर करते हैं। एंड इनके स्पीड कभी-कभी 30 माइल्स पर आवर टच करते हैं। And this birds can sometimes take up to 500 hours, 500 घंटे तक लेते हैं इनकी जर्नी की शुरुआत से लेके अंत तक। और हम ये सोचते हैं कि Migratory Birds हमेशा लो अल्टीट्यूड में फ्लाई करते हैं। लो अल्टीट्यूड का मतलब जहां हम देख सकते हैं, पर ऐसी बात नहीं है। कुछ बर्ड्स है जैसे गीस हो गया, वल्चर हो गया, इनकी जो फ्लाइंग ऑल्टीट्यूड है वो 29,000 फीट से लेके 37,000 फीट हाई तक होता है। साइंटिस्ट का कहना यह है इतनी हाइट में ये इसलिए फ्लाई करते हैं, इन्हें ज़्यादा फ्लैप नहीं करना पड़ेगा अपना विंग्स, ये ग्लाइड करके चला जाएगा। मतलब इतनी हाइट में ज़्यादा एयर रेसिस्टेंस नहीं होगा, ये ज़्यादा एनर्जी कंजर्व कर सकता है। और अब इनके नेविगेशन कैसा है? They use stars, sun and earth's magnetic field to find their way. Basically इनकी जो जीपीएस है ना, नेविगेशन, ये स्टार्स देके होता है, सन का जो लोकेशन देके होता है एंड अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड भी ये यूज करते हैं। And they nearly always return to the place where they were born. जहां इनका जन्म हुआ था वहीं ये पहुंचाते हैं, मतलब माइग्रेशन के बाद हमेशा। और क्या है, this birds build body fat over time to prepare for the long migration. मतलब माइग्रेशन से पहले अपना बॉडी फैट को ये बिल्डअप करते हैं। And they manage to store their food and reserve nearly 50% of their body weight. मतलब इनके बॉडी वेट का 50% वेट का फूड जो है ये रिजर्व में रख सकता है। और क्या है, मैक्सिमम Migratory Birds जो है ये रात को ट्रैवल करना पसंद करते हैं, क्योंकि रात को एयर जो है वो कूल रहता है। दूसरा रीज़न ये है दोस्तों, रात को इनकी ट्रैवलिंग जो है वो सेफ रहता है, मतलब दूसरे प्रेडेटर बर्ड्स वगैरह आके इन्हें अटैक नहीं करेगा, तो स्मूथली एंड सेफली ये ट्रैवल कर पाएंगे। पर सारे Migratory Birds की बात ये नहीं है, कुछ Migratory Birds है like cranes, they prefer to fly during the day, ये दिन में ट्रैवल करना पसंद करते हैं, ठीक है।
आप देखिए, ऐसी बात नहीं है, इनकी जो जर्नी है they are away from major obstacles. इनकी भी जो फ्लाइंग के टाइम पर काफ़ी ऑब्स्टेकल्स इन्हें फेस करना होता है, जैसे कि कभी-कभी इनके शरीर पूरा डिहाइड्रेट हो जाता है धूप की वजह से, कभी-कभी इन्हें स्टार्वेशन हो जाता है, मतलब भूख लगता है। फिर जितने भी विंड मिल्स है, पावर स्टेशन का जो ट्रांसमिशन लाइन है, इनमें हिट होने का भी चांस है। मतलब कुछ Migratory Birds है जो लो अल्टीट्यूड फ्लाई करते हैं, इनका कभी-कभी विंड मिल्स में, पावर स्टेशन का पावर ट्रांसमिशन लाइन्स में एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है। और ड्रास्टिक Climate Changes की वजह से भी इनको कभी-कभी फ्लाइंग में प्रॉब्लम हो जाता है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको बताया। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा आपको ये वीडियो कैसे लगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.